इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। DavaIndia Bisacodyl 5 mg tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल कब्ज के इलाज के लिए किया जाता है। यह एक रेचक है और आपकी आंतों को खाली करने में मदद करता है। कभी कभी इसका उपयोग अस्पतालों द्वारा सर्जरी या कुछ आंतरिक परीक्षाओं या उपचार से पहले किया जाता है। यह आंत में गति को बढ़ाकर काम करता है। DavaIndia Bisacodyl 5 mg tablet को रात में सबसे अच्छा लिया जाता है जब इसका उपयोग कब्ज के इलाज के लिए किया जाता है। इसे पूरा निगल लेना चाहिए और इसे चबाना, तोड़ा या कुचला नहीं जाना चाहिए। सबसे कम खुराक से शुरू करने और ज़रूरत पड़ने पर बढ़ाने की सिफारिश की जाती है, लेकिन अधिकतम दैनिक खुराक से अधिक न हो। जब तक आपका डॉक्टर आपको नहीं बताता है तब तक आपको इस दवा का उपयोग अनुशंसित दिनों से अधिक नहीं करना चाहिए। जीवनशैली में कुछ बदलाव कब्ज में मदद कर सकते हैं। उदाहरण के लिए बहुत सारे तरल पदार्थ पीना, नियमित रूप से व्यायाम करना, अधिक फाइबर युक्त खाद्य पदार्थ जैसे फल, सब्जियां और अनाज खाना। इस दवा को लेने का सबसे आम दुष्प्रभाव उल्टी, पेट दर्द और मतली है। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों के बाद चले जाते हैं। यदि वे बनी रहती हैं तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। इस दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपके आंत्र में रुकावट है, पेट खराब है या आपकी मल त्याग 2 सप्ताह से अधिक समय से अलग है। कुछ दवाएं और कुछ खाद्य पदार्थ इस दवा के काम करने के तरीके में हस्तक्षेप कर सकते हैं, इसलिए यह सुनिश्चित करने के लिए अपने डॉक्टर से चर्चा करें कि आप सुरक्षित हैं। इस दवा का उपयोग करते समय आपको आमतौर पर कब्ज के लिए अन्य उपचार नहीं करने चाहिए और साथ ही साथ डेयरी उत्पादों से भी बचना चाहिए। DavaIndia Bisacodyl 5 mg tablet आमतौर पर अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इसकी अनुशंसा नहीं की जाती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।